नमस्कार मैं रिया और आप देख रहे हैं बिहार इंस्वार्स कल और अंगबाद में रैष्ट्रवादी जनलोग पार्टी के द्वारा इक भव्य मार्श निकाला गया जिसमें जुहारखन के हुसेन बाद के पुर्व विधाय की गिरफ्तारी की मांग की गई जिसका नेत्रित्वा आपको बता दे कि राष्टवादी जनलोग पार्टी के जलाद्यक्ष दिवेश कुमार सिंग तथा नवी नकर बिला सारी की मांग को लेकर रविवार को एक आक्रोश रैली निकाली गई जो शहर के गांथी मैदान से निकल कर मुख्य बाजवार रमेश शौक होते हुए दानी भीगा पहुंची और एक सभा में तबदील हो गई रैली में जिले के विभन्य प्रकंडों से लगभग दस हजार की संख्या में शामिल युवाओ द्वार ज़ारकंड के राज हुसेनाबाद के पुर्विधायक शुपूजन महता की गिरफतारी की मांग कर रहे थी रैली में शामिल लोगों का रूप था कि पुर्विधायक द्वारा जातिय उन्मात को बढ़ावा दिनी की नियत से स्वर्ण सामाज को खुले आम गाली दिनी का काम किया गया था जिससे जिले में सामाजिक सौहाद बिगड रहा था जिससे जातिय गोल बंदी हो रही थी जो सामाजिक सौहाद उनके लिए घातक थी इसके लिए पुर्व में भी नवी नगर में प्रदर्शन किया गया था और पुर्विधायक की गिरफतारी की मांगी गई थी लेकिन पुलिस द्वारा उसकी गिरफतारी नहीं होने से आक्रोशित लोगों के द्वारा या रैली सभा के द्वारा मांग किया गया कि यदि 15 दिनों के अंदर पुर्विधायक शेपुजन मेहदा की गिरफतारी नहीं होती है तो लोग और आंदोलन के लिए बाद ही होंगे आप लोगों को भी तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से वो प्रदर्शन कर रहे हैं और उ कि 15 दिन काल्टीमेटम दे दिया है कि पुर्विधायक की गिरफतारी नहीं होती है तो और ज्यादा अंदोलन करेंगे गोर्टलाव है कि पिछले मांच अगरस्त को अंबा शेतर के पुर्व जिला पारशद सूमन देवी के पती सुजीत महता की अप्राधियों के द्वारा निकाली गई हो और उनने की गिरफतारी की मांग की जा रही है आप इस विशे में आपका क्या कुछ करना में कमेंट कर जरूर बताएं शौन को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पेश को लाइक करें साथे बिहार की तमाम चोटी परीखबर सबसे पहले अपने पास पाने के निचो दिये का निमबर पर जरूर मेसेज करें वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया